देश के GDP growth को लेकर एक और अनुमान सामने आ रहा है। नीति आयोग के पूर्व वाइस चेयरमैन राजीव कुमार ने चालू वित्त वर्ष में देश की आर्थिक ग्रोथ रेट लगभग 6.5% रहने का अनुमान जताया है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली सरकार ने पिछले 9 साल में जो सुधार किए हैं, उससे देश की व्यापक। कुमार ने ये भी कहा कि भारत को 8% से अधिक की वृद्धि की जरूरत है और देश ऐसा करने में सक्षम है। देश की युवा आबादी की आकांक्षाओं को पूरा करने और अपने कार्यबल के लिए पर्याप्त नौकरियां पैदा करने के लिए आर्थिक वृद्धि को इस स्तर पर लाना जरूरी है। उन्होंने पीटीआई भाषा के साथ खास बातचीत में कहा है कि मेरा अनुमान है कि वित्त वर्ष 2023-24 में भारत की GDP वृद्धि दर 6.5% रहेगी। मुझे लगता है कि हम अगले कुछ साल इस वृद्धि दर को आसानी से बनाए रख सकते हैं। भारत की GDP वृद्धि दर 2022-23 में 7.2% रही थी, जो 2021-22 के 9.1% से कम है। भारतीय रिजर्व बैंक के अनुमान के मुताबिक चालू वित्त वर्ष में भारत की GDP वृद्धि दर 6.5% रह सकती है। कुमार ने आगे कहा कि भारत का चालू खाता घाटा संभाला जा सकता है और देश का विदेशी मुद्रा भंडार लगभग 11 महीने के आयात को पूरा करने के लिए पर्याप्त है और प्रत्यक्ष विदेशी निवेश जारी है। आपको बता दें, इंडिया रेटिंग्स एंड रिसर्च ने चालू वित्त वर्ष 2023-24 के लिए भारत की वृद्धि दर का अनुमान 5.9% से बढ़ाकर 6.2% कर दिया है। रेटिंग एजेंसी ने कहा कि सरकार के बढ़े हुए पूंजीगत व्यय, घरेलू कंपनियों एवं बैंकों के बही खातों में कर्ज की कमी, वैश्विक जिन्स कीमतों में नरमी और निजी निवेश में तेजी की उम्मीद जैसे कई कारकों की वजह से उसने वृद्धि दर के अनुमान को बढ़ाया है।